दोस्तों, Pradeep Giri Academy इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मुझे पता है कि आप सभी लोगों को आपके ईएम के पेपर का बहुत ही टेंशन आ रहा है, बहुत ही आप टेंशन में हो कि कैसे सर मैं अपने ईएम के पेपर को कंप्लीट करूँ या लास्ट टाइम पे मैं ऐसा क्या करूँ कि जिससे मेरा ईएम का पेपर बहुत अच्छा चले जाए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आपको क्या करना चाहिए लास्ट टाइम पे और लास्ट मोमेंट पे आपको कौन-कौन सी चीजों पे फोकस करना चाहिए। जैसे कि अगर आप देखोगे, मैं देखो यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं देने आया हूँ, बस मैं ये बताने आया हूँ कि अगर ये, ये सम भी अगर आप लास्ट टाइम पे देख ले रहे हो तो इस टाइप के अगर कोई भी सम आते हैं तो आप, आप आराम से और इजीली आप इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। देखो अगर जैसे कि आपका फर्स्ट जो लेसन है उसमें इस टाइप के क्वेश्चन आपको बहुत सारे मिलेंगे, इसी टाइप के क्वेश्चन, तो आपको एटलीस्ट फोर्सेस के बारे में तो नॉलेज होगा कि कैसे हमें फोर्सेस को लेना है, समीशन ऑफ एक्स को कैसे लेना है, समीशन ऑफ वाई को कैसे हमें लेना है। देन इसके बाद बहुत ही सिंपल सा आपका फॉर्मूला यहाँ पे रिजल्टेंट का है, एटलीस्ट कुछ नहीं आ रहा होगा तो ये लिख देना। देखो यहाँ पे रिजल्टेंट का फॉर्मूला है, अंडर रूट दिखाई दे रहा है। यहाँ पे बहुत सारे लोग समीशन ऑफ एक्स लेके स्क्वायर करते हैं तो भी चलेगा, या तो आर एक्स का स्क्वायर करोगे तो भी चलेगा। तो फाइनली यहाँ पे आपने रिजल्टेंट का वैल्यू निकाल दिया। Then theta equal to tan inverse, यहाँ पे देखो पहले वाई है फिर एक्स है, बस एटलीस्ट इतना याद कर लो, जिससे क्या होगा बहुत सारी चीजों में कुछ ना कुछ तो आप लिख के लेकर आओगे। और आपको ये एंगल्स पता है कि जब हम एंगल्स एक्स एक्सिस से लेते हैं तो आप उन कॉस लेते हैं, जब एंगल्स हम वाई एक्सिस से लेंगे तो आप उन साइन लेंगे। वो आपका कॉन्सेप्ट है, वो आपका लुकआउट है। तो एटलीस्ट इस टाइप का एक क्वेश्चन करके आपको जाना चाहिए लास्ट टाइम पे। देन इसके बाद सेकेंड आपको देखो, आप बहुत सारे लोग फ्रिक्शन के क्वेश्चन को सॉल्व करना, सॉल्व करने से डरोगे कि यार लास्ट टाइम पे कैसे मैं फ्रिक्शन करूं, मेरे को तो आता नहीं है। पर एटलीस्ट एक इतना छोटा सा सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन भी मैंने इसके अंदर दे दिया। इस सम को आप देख लो, आराम से आपको चीजें समझ में आएगी। देखो यहाँ पे 150 केजी यहाँ पे लिखा है, सब कुछ यहाँ पे नोटेशन यहाँ पे दिया हुआ है। एक सम देख लो, या तो आपको अगर अभी भी कंफ्यूजन है तो फ्रिक्शन का हमारा जो वीडियो है पूरा का पूरा वीडियो का सीरीज इस चैनल पे दिया है, तो फ्रिक्शन का आप फर्स्ट वाला वीडियो 10 से 15 मिनट देख लो, देन इस सब क्वेश्चन को सॉल्व करो, देखो सॉल्व हो जाएगा। देन इसके बाद भाई ये तो आपके पासिंग में सबसे बड़ा जान है इस टाइप के क्वेश्चंस सेंट्रोइड वाले। मेरा सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज हर एक फिगर के लिए, जैसे सेमी सर्कल के लिए सेंट्रोइड क्या है, देन इसके बाद अगर आप देखोगे रेक्टेंगल के लिए क्या है, ट्राइंगल के लिए क्या है, अगर वो आइसोसेलेस ट्राइंगल है तो उसके लिए क्या है, तो प्लीज वो पूरा का पूरा फॉर्मूले आप याद कर लो। हमारा one shot video already centroid का है, अगर आपका कुछ नहीं हुआ है तो लास्ट टाइम पे अभी आप रुक जाओ, 8 बज रहा है, एक घंटा हमारा सेंट्रोइड का वीडियो देख लो। One shot video Pradeep Giri academy search करो, आपको तुरंत सेंट्रोइड का वीडियो मिल जाएगा। देन वहां से ये पार्ट कंप्लीट करो, क्योंकि ये पार्ट बहुत इजी है यार। अब देखो इस वाले पार्ट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे फिगर्स आपको सबसे पहले क्या करना है, कुछ नहीं समझ में आया तो एरिया निकाल दो। देखो यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर पार्ट दिख रहा है, यहाँ पे एक ट्रायंगल पार्ट दिख रहा है और यहाँ पे एक सर्कल दिख रहा है। अगर तुमने तीनों का एरिया भी निकाल दिया ना, मुझे येलो मार्कर शायद आपको नहीं दिख रहा होगा, जैसे ये देखो ये रेक्टेंगुलर पार्ट है, ये ट्रायंगुलर पार्ट है और ये सर्कल वाला पार्ट है। अगर आपने तीनों का एरिया भी निकाल दिया ना तो भी आपको कुछ ना कुछ मार्क्स मिलेगा। एरिया निकालने के बाद देखो एरिया वाला कंपोनेंट हो गया, देन एक्स वाला कंपोनेंट निकालो, देन वाई वाला कंपोनेंट निकालो। यहाँ पे आपको प्रॉब्लम हो सकता है, कोई भी चीज अगर फिगर के बाहर है, जैसे कि आप समझो मैं ये वाला फिगर ले रहा हूँ और इसके बाहर ये वाला फिगर है, ये फिगर अगर बाहर है, अगर इसका सेंट्रॉइड है तो इस वाले फिगर में वो क्या होगा, प्लस होगा। पर अगर वही सेंट्रॉइड अगर अंदर आ रहा है तो माइनस कर दो। तो आप अपने हिसाब से उसको देख लेना। देन इसके बाद देखो यहाँ पे समीशन ऑफ एरिया, सभी एरिया को प्लस किया है, summation of A into X, A into X है, summation of A into Y. Then यहाँ पे देखो एक्स बार निकाला और यहाँ पे वाई बार निकाला है। तो फाइनली इस टाइप के भी एक क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना चाहिए। यही क्वेश्चन नहीं आने वाला है, बार बार मैं बोल रहा हूँ टाइप के क्वेश्चन लास्ट टाइम पे। अब देखो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे हमें टी सेक्शन दिया है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है। इस टाइप का अगर क्वेश्चन आया प्लीज स्किप मत करना, एटलीस्ट ये वाले पार्ट का एरिया तो निकालने आता है ना भाई। रेक्टेंगल का क्या होता है, छोटे क्लास में हमने पढ़ा है। देन यहाँ पे इस वाले पार्ट का एरिया तो निकाल के रख देना, कम से कम एरिया निकाल के रख देना। सेंट्रॉइड तक पहुंच जाओ, ये वाले पार्ट में आराम से सेंट्रॉइड आप निकाल सकते हो, सेंट्रॉइड निकाल के रख दो। बाकी अगर आपको नहीं आ रहा है स्किप कर दो, उसका कुछ ना कुछ मार्क्स मिलेगा आपको। एटलीस्ट कोशिश करना है कि मैं अपने पासिंग तक पहुंच जाऊं। लास्ट टाइम पे ऐसा मैं क्या स्टडी करूं कि मैं अपने पासिंग तक पहुंच जाऊं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत सारी चीजें समझ में आई होगी। प्लीज इसे आप फॉलो करना और आपको बहुत ही अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।